दोस्तों आज बात करेंगे कैनन के तीन ऐसे बेस्ट कैमरास के बारे में जो बिगनर फोटोग्राफर्स के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे। कौन से हैं वो मॉडल्स, वो भी हम बात करेंगे, क्या फीचर्स हैं और किस प्राइस के अंदर आपको मिल जाते हैं वो भी हम बात करेंगे। तो आज मेरे साथ हैं कैनन से mister Sanjay Yadav. And Sanjay ji, thanks for having me today. तो संजय जी आज हमको इन सब के बारे में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को छोड़ के कहीं मत जाइएगा। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. तो संजय जी, सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि कोई एक बिगनर अगर अपनी photography की शुरुआत करना चाहता है तो आज की डेट में कौन सा एक कैमरा मॉडल आप सजेस्ट करना चाहेंगे?
अगर वो photography स्टार्ट करना चाहता है या मोबाइल को अपग्रेड करके photography अगर इंटरेस्टेड है, photography सीखना चाहता है, या सेकंड थिंग स्टूडियो के लिए एक पोर्ट्रेट फ़ोटो लेना है, पासपोर्ट फ़ोटो क्लिक करना है, तो उसके लिए फिफ्टीन हंड्रेड डी जो काफ़ी अच्छा मॉडल पड़ेगा। जो स्टार्टिंग किट लेंस आता है एटीन से फिफ्टी फाइव किट लेंस आता है, ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल दिया हुआ है जो काफ़ी अच्छा होता है रेजुलेशन के हिसाब से देखेंगे। Five frame three frame per second जो कंटिन्यू अगर हमें क्लिक करना है तो थ्री फ्रेम कंटिन्यू हम क्लिक कर सकते हैं। सेकंड मेन एडवांटेज, अगर वो एंट्री लेवल photography है, उनको ईजी टू ऑपरेट करना है तो इसके अंदर वाईफाई भी दिया हुआ है जिससे हम डायरेक्ट फ़ोटो शेयर कर सकते हैं वाईफाई के थ्रू मोबाइल के लिए। ईजी हो जाता है उनको डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए, कहीं आउटडोर photography कर रहे हैं उसके लिए भी ईजी है। कैमरा लाइट वेट है, काफ़ी कैरी करने के लिए भी ईजी हो जाता है।
ओके, तो आपका कहने का मतलब है फिफ्टीन हंड्रेड डी एक ऐसा कैमरा बॉडी है जो कि एक बिगनर के लिए काफ़ी अच्छे है।
बिगनर के लिए काफ़ी अच्छा है।
इसमें ऑटो फोकस पॉइंट्स कितने हैं लगभग?
अगर हम ऑटो फोकस की बात करेंगे तो इसमें नाइन ऑटो फोकस पॉइंट है। अगर उसको सिंगल करना है तो सिंगल कर सकता है, सिलेक्टेबल है, कहीं पे भी आप उसको देखेंगे नाइन ऑटो फोकस पॉइंट को कहीं पे भी जाके एडजस्ट कर सकते हैं फोकस पॉइंट के थ्रू, कहीं पे भी उसको हम सेट कर सकते हैं जाके, कहीं पे भी फोकस करना है, से ऑल फोकस करना है ऑल कर सकते हैं, सिंगल करना है तो सिंगल हम कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ईजी हो जाता है।
ओके, सो अगर कोई एक बिगनर फोटोग्राफर है जो अभी सोच रहा है कि भाई मुझे अपनी photography को सीखना है अच्छे से, थोड़ा डीपली photography में जाना है, अभी तक आप मोबाइल photography करते आ रहे हो और चाह रहे हो कि भाई आपको एक dslr का इंट्रोडक्शन होना चाहिए अभी, और आप धीरे धीरे स्विच ओवर करना चाह रहे हो एक सीरियस photography की तरफ, तो आप इस कैमरा से शुरुआत कर सकते हो फिफ्टीन हंड्रेड डी। और अभी भी मेरे ख्याल से ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में काफ़ी रेलेवेंट है। अब जैसा कि इन्होंने बताया कि अगर एक कई लोग उन उन लोगों के लिए भी अच्छा है जो लोग की एक छोटा मोटा स्टूडियो है, जो लोग पासपोर्ट साइज़ का काम करते हैं, या इवन पार्टी फ़ोटोज़ ये सब ले सकते हैं इससे।
पार्टी फोटो भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एडिशनल अगर वीडियो भी करना है तो आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। एडिशनल इनबिल्ट माइक दिया हुआ है, आप एडिशनल माइक इसमें नहीं लगा सकते हो, बेसिक videography आप कर सकते हो। काफ़ी अच्छा आपका अगर वीडियो लेना है, शॉर्ट्स लेना है, मैनुअली फोकस के साथ आप इससे भी कर सकते हो आप। तो वीडियो का काम भी हो जाएगा, बेसिक फोटो का काम भी हो जाएगा, दोनों पर्पज़ का आपका सॉल्व हो सकता है स्टार्टिंग करने के लिए।
ओके, सो यहाँ पर जो एक नेगेटिव पॉइंट लगा मुझे लगा कि इसमें एडिशनल माइक का जो एक ऑप्शन नहीं है, राइट?
अदरवाइज ये सब कुछ इसके अंदर, और इसके जो लेंसेज हैं इसमें लेंसेज सारे आप यूज़ कर पाओगे?
ऑल इन वन। आपका ई एफ एस लेंसेज जो भी है कैनन के, आप सारे लेंसेज यूज कर सकते हो, ई एफ लेंसेज यूज कर सकते हो, कोई भी लेंसेज आप इसमें अटैच कर सकते हो कैनन के लेंसेज।
ओके तो दोस्तों ये जो है मेरे हिसाब से एक बिगनर के लिए photography को सीखने के लिए काफ़ी अच्छा मुझे लगा। लाइट वेट भी है काफ़ी, एंड अगर हम इसकी ग्रिप देखें तो ग्रिप भी जो है इसकी काफ़ी अच्छी है। और ओवरऑल जो है आप स्क्रीन देख रहे हो, मेरे ख्याल से कितने इंच, थ्री इंच का स्क्रीन है ये?
Two point five inch.
okay, 2.5 inch का स्क्रीन है। तो यहाँ पर मोटे मोटे तौर पे हम देख लें तो 24 मेगापिक्सल का आपको जो है ये कैमरा मिल रहा है। डिजिक 4 प्लस इसका प्रोसेसर है। आईएसओ रेंज इसके हम देखें तो मैक्सिमम 6400 तक, और वीडियो के अंदर भी 6400 तक है। और यहाँ पर नौ, नाइन ऑटो फोकस पॉइंट्स मिल रहे हैं आपको, थ्री फ्रेम्स पर सेकंड पे आप शूट कर पाओगे। Feature guide, easy E O S movie, creative filters, आपको फोर इस टू थ्री यानी कि आपको एल सी डी स्क्रीन मिल रहा है यहाँ पे, वाईफाई, एन एफ सी वगैरह वगैरह ये सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। और इसका एम आर पी अगर हम देखें तो आज की तारीख में अंदाज़न एक प्राइस,
इसका एम आर पी आपको देखेंगे तो forty one nine nine five M R P है। एडिशनल जो भी रहेगा प्राइसिंग हो जाएगा, कुछ ऐसा है नहीं कि आपको ये प्राइस रहेगा, जो भी रहेगा बेस्ट हो जाएगा,
मतलब इसमें ऑब्वियसली आप डिस्काउंट तो दोगे कर एम आर पी पे, ठीक है।
डिस्काउंट हो जाएगा, जो भी रहेगा हो जाएगा प्राइस।
तो ये एक कैमरा मुझे भी पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। और इसके ऊपर जो है काफ़ी सारे, अगर आपको इसके सैम्पल इमेजेस देखनी है तो आप कैनन की website पे या कहीं इंटरनेट पे जाएंगे तो आप देख पाएंगे। ओवरऑल अगर आप एक मोबाइल photography से अपग्रेड करना चाहते हैं और एक आप स्टूडियो photography, अपना छोटा मोटा स्टूडियो का काम करना चाहते हैं, तो I think fifteen hundred D is a very very good choice. अब आते हैं दूसरे कैमरा पे, तो ये कौन सा है और ये आप क्यों रिकमेंड करना चाहेंगे?
ये सर उसके लिए कि जो videography जिसको ज़्यादा रिलेटेड है, टू हंड्रेड डी आएगा, जिसको वीडियो का पर्पज़ ज़्यादा है, काफ़ी एडवांस कैमरा दिया हुआ, टिल्ट टाइप स्क्रीन, इसका मेन एडवांटेज है टिल्ट टाइप स्क्रीन है, टच स्क्रीन है, वन टच फोकस दिया हुआ है, डुअल पिक्सल इसके अंदर यूज किया हुआ है।
कैमरा मॉडल
एडिशनल आपको अगर माइक लगाने तो आप माइक लगा सकते हैं। फोकस पॉइंट इसमें अगर आप देखेंगे तो नाइन फोकस पॉइंट दिया हुआ है, सिलेक्टेबल नाइन फोकस पॉइंट है।
ओके,
आई ट्रैकिंग मेन एडवांटेज क्या है कि अगर आप photography सीख रहे हो, आपको फोकस पॉइंट सेट करने की जरूरत नहीं है, कैमरा आप ऑन करते हो डायरेक्ट कैमरा आपको आई को ट्रैक कर लेता है, तो ईजी टू हो जाता है photography के लिए, जो फर्स्ट टाइम यूजर्स हैं उनके लिए।
तो इस कैमरा को मतलब किस तरह की कैटेगरी को आप एम करना चाहोगे? मतलब कौन से फोटोग्राफर्स हैं, बिगनर वाले तो हैं ही, बिगनर के ऊपर से ई कॉमर्स का काम आप कर सकते हैं इस पर?
अगर आप ई कॉमर्स का भी करना है आप कर सकते हो। जो बेसिक अपना यूट्यूब कुछ वीडियो बना रहे हैं, instagram जो वीडियो बनाते हैं उनके लिए भी काफ़ी ईजीफुल है। एडिशनल आप माइक लगा सकते हो, एडिशनल सारी चीज़ें ऑप्शन दिया और टच स्क्रीन है, कहीं पे भी आपको फोकस करना है तो आप फोकस भी कर सकते हो। इसमें अगर आप लाइव व्यू शूट करते हो पूरा डिस्प्ले आपका फोकस दिया हुआ three nine seven point focus point आपका वर्क करेगा जब लाइव व्यू आप शूट करते हो तो वीडियो के लिए।
ओके सो दोस्तों ये कैमरा वैसे तो मेरे ख्याल से काफ़ी पहले संजय जी रिलीज़ हो गया था, तो अभी भी ये चल रहा है, अच्छा सेल हो रहा है इसका?
आ, इसका काफ़ी अच्छा सेलिंग है क्योंकि अभी जो videography जो स्टार्ट कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा हो रहा है अभी, क्योंकि कम बजट के हिसाब से उनको सारी पर्पज़ जो उनका रिक्वायरमेंट है वो सॉल्व हो रहा है यहाँ पे।
ओके ओके तो दोस्तों आ, मैंने आई थिंक डेढ़ दो साल पहले कैनन ये E O S two hundred D mark two के ऊपर मैंने जो है एक वीडियो भी बनाया है।
तो उसका मैं लिंक लगा दूंगा, तो आप देख लीजिए। वहाँ मैंने कुछ पिक्चर्स भी इस पर क्लिक किए हैं, तो आपको एक आइडिया आ जाएगा। I think मैंने 50 एम एम लेंस के साथ में फ़ोटो शूट किया था इस पर। सो ओवरऑल ये कैमरा भी एक काफ़ी अच्छा कैमरा है। और एक अप्रॉक्सीमेटली क्या प्राइस के अंदर है?
ये आपको अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी थाउजेंड तक प्राइसिंग जाएगा इसका। और अगर photography रिलेटेड देखते हो, इसमें आपका कोई भी कैनन के फ्लैश सपोर्टेबल है, थर्ड पार्टी कोई फ्लैश आप सपोर्ट नहीं कर सकते हो। मेगापिक्सल वाइज अगर बात करेंगे ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल दिया हुआ। प्रोसेसर वाइज बात करेंगे एडिज का प्रोसेसर दिया हुआ इसमें, डुअल पिक्सल इसमें यूज किया हुआ। डुअल पिक्सल अगर आप लाइव भी शूट करते हो वीडियो या फोटो, स्मूथली कैमरा कंटिन्यू आपको फोकस में रखता है, फोकस के लिए कैमरा टाइम नहीं लेगा। काफ़ी जो मेन फीचर्स है आपको काफ़ी ईजी है,
ओके, सो आपका कहने का मतलब है कि इसका ऑटो फोकस काफ़ी इफेक्टिव है।
ठीक है,
बात करें तो यहाँ पर भी आपको डिजिक 8 प्रोसेसर आपको इसके अंदर मिल रहा है पूरा, एंड 24 मेगापिक्सल का है, dual pixel auto focus system इसमें दिया है, 9 ऑटो फोकस पॉइंट्स हैं, तो 9 थोड़े से कम है लेकिन आई थिंक
मिल रहा है, सिलेक्टेबल है। नहीं, नाइन फोकस पॉइंट अगर आप जो व्यू फाइंडर यूज करते हो वहाँ पे है। अगर आप जो लाइव व्यू शूट कर रहे हो, डिस्प्ले पे यूज कर रहे हो, लाइव व्यू शूट कर रहे हो, तो वहाँ पे three nine seven focus point आपको मिलेंगे। कहीं पे भी अगर ऑल स्क्रीन जो है कहीं पे भी आप टच करके फोकस कर सकते हो।
ओके, तो ये सारे फीचर्स इसमें मिल रहे हैं आपको दोस्तों। यहाँ पर आप 5 फ्रेम्स पर सेकंड शूट कर पाएंगे। आईएसओ का रेंज देखें तो 25,600 तक इसमें मैक्सिमम आईएसओ जाता है और मूवी के लिए 12,800 तक। ओके, तो ये इसके कुछ खास खास फीचर हैं दोस्तों। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो कैमरा का वेट जो है वो भी काफ़ी लाइट वेट है यहाँ पर। और ये पूरा जो है पीछे से मेरे ख्याल से ये भी फ्लिप आउट स्क्रीन आपको फ्लिप आउट टच स्क्रीन है पूरा।
फ्लिप आउट है, टच स्क्रीन है, वन टच फोकस है। कहीं पे भी अगर आप टच करते हो तो कैमरा डायरेक्ट वहाँ पे फोकस कर लेता है, आपको फोकस सेट करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट आपको वन टच फोकस दिया हुआ है। इजी टू ऑपरेट के हिसाब से आपको गाइड दिया हुआ है। अगर आपको जिस सेटिंग में जाना है, कुछ भी करना है तो इजी टू ऑपरेट है इसका। जो सारे मोड्स आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, कौन से मोड पे आपको क्या सेटिंग है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे।
अच्छा, इधर से आप सारा सेट कर सकते हो पूरा, ठीक है। तो उसमें कार्ड स्लॉट कितना है, डुअल है कि सिंगल?
सिंगल का सिंगल कार्ड स्लॉट
ओके, तो सिंगल कार्ड स्लॉट है। अब ओवरऑल जो मुझे इसमें एक माइनस पॉइंट लगा वो लगा कि इसके अंदर जो फ्लैश है वो आप सिर्फ कैनन का ही यूज़ कर पाओगे, दूसरे ब्रांड्स का शायद कॉम्पिटेबल नहीं है।
नहीं, दूसरे ब्रांड के आप नहीं सपोर्ट कर सकते हैं।
ओके
कैनन के कोई भी फ्लैश आप सपोर्ट कर सकते हैं।
ओके, तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल इन्होंने लगा रखा है स्पीड लाइट ई एल हंड्रेड।
हंड्रेड
तो ये कैमरा भी दोस्तों आज भी 2022 में काफ़ी रेलेवेंट कैमरा है और शुरुआत करने के लिए मेरे ख्याल से एक रीज़नेबल प्राइस में काफ़ी अच्छी आपको बॉडी मिल जाती है। अब इसके ऊपर मैंने पर्सनली ई कॉमर्स के कुछ पिक्चर्स लिए थे अपने वीडियो में, कुछ एक मॉडलिंग पोर्टफोलियोज़ के, कुछ हेडशॉट, कुछ पोर्ट्रेट photography मैंने की थी। तो जनरल आप इसमें हर तरह का दोस्तों काम कर पाओगे। आपके कई लोग अगर इस कैमरा को यूज़ कर रहे हैं तो आप भी अपने कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहा इस कैमरा के साथ में। और इसके अंदर भी जो लेंस कॉम्पेटेबिलिटी है वो सारी है।
इसमें सारे लेंसेज आपके कंफर्टेबल है, ई एफ ई एफ एस दोनों लेंसेज आपको सपोर्टेबल है।
ओके, ठीक है। तो उसके अलावा अब तो तीसरा जो हमारा कैमरा है दोस्तों वो है
M fifty mark two
M fifty mark two, इसका आप इसको किस लोगों को रिकमेंड करना चाहोगे?
ये बेसिक हम उनको रिक्वायरमेंट कर रहे हैं जो भी बेसिक ट्रैवल photography करते हैं, जो ब्लॉग बनाते हैं, ब्लॉगर्स हैं, या जिसको लाइट वेट कैमरा चाहिए, कैरी करने के लिए ईजी हो जाना चाहिए, उनके लिए काफ़ी अच्छा है। जो ब्लॉग्स हैं या ईजी टू कैरी करने के लिए, जो ट्रैवलर्स photography करते हैं उनके लिए
ओके, सो सो लाइक जो लोग वीडियोस ज़्यादा कंटेंट बना रहे हैं, व्लॉगिंग करते हैं, हमारी तरह यूट्यूब की वीडियोस बना रहे हैं, ओके, तो इसमें क्या क्या खास फीचर आ जाते हैं यहाँ पर?
उनके लिए काफ़ी अच्छा है। अगर इसमें भी आप देखेंगे 24 मेगापिक्सल दिया हुआ है, डुअल पिक्सल जो इनका मेन एडवांटेज है, डुअल पिक्सल जो ट्रैकिंग के लिए हम यूज करते हैं, फोकस के लिए यूज करते हैं। प्रोसेसर एट डिजिट का प्रोसेसर यूज किया हुआ है। इसमें भी आई ट्रैकिंग दिया हुआ है, जैसे आप सब्जेक्ट को करते हैं डायरेक्ट कैमरा सब्जेक्ट को ट्रैक कर लेता है, आई को ट्रैक कर लेता है। अगर ह्यूमन है तो फेस को ट्रैक करेगा, फेस नहीं मिले तो आई को ट्रैक कर लेता है।
ओके, तो ये सारे फीचर्स दिए हैं। और यहाँ पर मोटे मोटे तौर पे देखें दोस्तों तो 24 मेगापिक्सल इसमें भी आपको मिल रहा है। ये भी जो है सेम डिजिक 8 प्रोसेसर ही आपको मिल रहा है। यहाँ पे डुअल ऑटो फोकस पॉइंट्स आपको इसके अंदर मिल रहे हैं, आई डिटेक्शन आपको इसके अंदर मिल रहा है, फोर के वीडियोज़, लेकिन फोर के मेरे ख्याल से क्रॉपिंग के साथ में है ये।
फोर के आपको क्रॉप मिलेगा।
हाँ, तो ये थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा डिसएडवांटेज लगा। वेरी एंगल स्क्रीन है, फ्लिप आउट कर सकते हो। यहाँ पर आपको ऑलरेड ई वी एफ मिल रहा है जो कि काफ़ी टू टू लाख थर्टी कितना है, तीस, तेईस लाख साठ हज़ार डॉट्स के साथ।
ये डॉट्स के साथ।
तो ई वी एफ इसका मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर साइलेंट मोड में भी आप शूट कर सकते हो, वाईफाई इनेबल्ड है। तो ये सारी चीज़ें हैं आप देख पा रहे हो। अच्छा, इसका मैंने दोस्तों एक पूरा एक आ, मेरे ख्याल से आपने शायद आप ही लोगों ने दिया था हमको ये रिव्यू करने के लिए।
या यस, रिव्यू करने के लिए हम लोग नहीं दिया आपको।
राइट राइट तो इसका मैंने एक पूरा रिव्यू किया है इस कैमरा का, M fifty mark two का, उसका भी लिंक मैंने नीचे लगा दिया है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर आप जाके इसका पूरा रिव्यू देख सकते हैं। और ये कैमरा आज की तारीख में किस प्राइस में है?
ऑलमोस्ट सिक्सटी के एवरेज में ये भी है, तो एडिशनल सिक्सटी थाउजेंड अब सिक्सटी थाउजेंड तक ये भी जा रहा है।
ओके, सो इसके अंदर जो लेंस का कॉम्पेटिबिलिटी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने एक सवाल पूछा है कि सर जो कैनन एम फिफ्टी है इसमें जो ई एफ माउंट तो है नहीं, वो तो आपको अडाप्टर के साथ, मेरे ख्याल से अडाप्टर आपने दिखाया था मेरे को, कहाँ था? हाँ ये
आ, इसके लिए आपको अगर बेसिक अगर आपके पास ई एफ लेंसेज हैं, अगर आपके पास ऑलरेडी आप कैनन यूजर्स हैं, तो बेसिक इस टाइप का अडेप्टर आता है जो कैनन के थ्रू कोई भी आपके पास अगर लेंसेज है ई एफ या ई एफ एस, तो दोनों लेंसेज इसके अंदर सपोर्टेबल हैं अडेप्टर के थ्रू।
ओके,
अगर आप अडेप्टर नहीं लगाते तो बेसिक आपको एम सीरीज के लेंसेज यूज करने पड़ेंगे।
लेकिन उसके बाद अगर जैसे इसके अंदर जो लेंस आते हैं वो उसमें कौन कौन से लेंसेज अवेलेबल है जो उसके साथ में कॉम्पेटेबल हैं सीधे?
कॉम्पिटेबल में जैसे अभी आपके पास जूम का रिक्वायरमेंट है, twenty fifty five two hundred zoom lens हो गया, थर्टी टू एम एम है, तो बेसिक इसके जो लेंसेज है कैटेगरी थोड़ा सा कम है लेंसेज के, तो इसके लिए कंपनी ने आपको अडेप्टर का ऑप्शन दिया हुआ, जिससे आपके अगर कैनन यूजर हो तो आपके पास एडिशनल जो लेंसेज है वो यूजफुल हो जाएंगे आपके लिए।
ओके ओके, तो मोटे मोटे तौर पे बात ये निकल के आती है कि अगर कैनन एम फिफ्टी आपको लेना है तो यहाँ पर इनके जो लेंसेज हैं उसके अंदर मेरे ख्याल से काफ़ी, जैसे आपने बताया थर्टी टू एम एम है, ट्वेंटी एट एम एम है मेरे ख्याल से, एक एक इसमें आता है fifty five to two hundred है, फिर eleven to Twenty two है मेरे ख्याल से।
ट्वेंटी है, फिफ्टी five two hundred है zoom lens.
तो बेसिकली ये जो कैमरा है दोस्तों, आ, मेरे हिसाब से जो मेरा एक्सपीरियंस रहा था इस कैमरा के साथ वो ये रहा था कि इसमें आप वीडियो कंटेंट अगर आप बनाते हैं तो उन लोगों के लिए पहला चॉइस मैं बोलूँगा कि ये कैमरा बहुत अच्छा है, एक सही कम बजट के अंदर। दूसरी चीज़, जो लोग photography करते हैं तो वहाँ पर मेरी एडवाइस तो ये रहेगी कि इसमें आप ये वाला जो एडाप्टर उन्होंने बताया है पूरा E E F E S M mount adapter जो है, ये आप ज़रूर यूज़ करिए। इससे आप जो है सारे मेरे ख्याल से जो आप देख रहे हैं यहाँ पे लेंसेज हैं ई एफ माउंट के, जैसे ten to eighteen M M है, या आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये seventy to three hundred M M है, या आप देख पा रहे हो ये थर्टी, ये ट्वेंटी फोर एम एम का है। ये सारे आप ई एफ माउंट वाले जो भी लेंसेज हैं वो सारे आप इसके ऊपर मिररलेस पे यूज़ कर पाओगे। अब एक चीज़ मैंने जो मैंने संजय जी जो नोट किया जब रिव्यू किया था, इसका एक तो बैटरी लाइफ मुझे बहुत पुअर लगा था।
नहीं, अगर आप अगर photography कर रहे हो तो आप कंपेयर टू मिररलेस के हिसाब से D L S D S L R के हिसाब से मिररलेस में बैटरी बैकअप आपको कम मिलेगा, क्योंकि बैटरी बैकअप आपको डी एस एल आर का कम ही रहेगा, क्योंकि इसका जो व्यू फाइंडर है इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर है और डिस्प्ले भी आपका दोनों बैटरी वहाँ पे यूज होता है, तो कंपेयर टू D S L R से मिररलेस का बैटरी कम मिलेगा आपको।
हाँ हाँ ओके ओके तो मैं दोस्तों जेन्युइनली आपको बोलना चाहूँगा एक बात कि अगर आप ये कैमरा ले रहे हो, कैमरा में कोई बुराई नहीं है, बहुत अच्छा कैमरा है, क्योंकि मैंने इसे काफ़ी टाइम यूज़ किया है खुद पर्सनली। सो मुझे इसकी परफॉर्मेंस पर्सनली बहुत अच्छी लगी, चाहे इसका ऑटो फोकस सिस्टम हो, चाहे इसकी कलर साइंस हो, चाहे इसके और भी फीचर्स जो हैं बहुत अच्छे हैं। जो नेगेटिव पॉइंट मुझे लगा था दोस्तों, एक तो इसकी बैटरी लाइफ मुझे काफ़ी पुअर लगी थी, sorry to say but channel में हमको बताना पड़ता है। एंड दूसरी चीज़ जो मुझे इसमें एक लगा कि भाई इसका जो लेंसेज है उसकी ऑप्शंस थोड़े से कम है। हालांकि जो लोग व्लॉगिंग करते हैं उनके पास उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट अगर आप ये ले रहे हो तो मेरा एडवाइस है कि ये भी आप अलग से ज़रूर आप अपने लिए ख़रीदो, ताकि आप ई एफ माउंट के लेंसेज सारे यूज़ कर पाओगे। अदरवाइज़ photography के लिए ये बहुत ही अच्छा कैमरा है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इसमें जो रॉ फाइल है वो सी आर थ्री फाइल आती है, तो वो अब कई बार जो है मेरे ख्याल से मेरे कैप्चर वन प्रो में नहीं खुलती थी, शायद इसमें लाइट रूम के अंदर मेरे ख्याल से ओपन है या नहीं हो रही है, वो एक बार मेरे को कंफर्म करना पड़ेगा। तो ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें मेरे को लगी थी इसमें, but this camera is one of the best camera जो अभी इस वक्त मार्केट के अंदर मिल रहा है आपको एक अच्छी प्राइस के अंदर। चाहे इसकी आप देखोगे जो डिज़ाइन है, इसके अर्गोनॉमिक्स है, वो बहुत ही अच्छे लगे मुझे। टच मेन्यू है इसका, यहाँ पर आप देखोगे खोल के तो टच मेन्यू है यहाँ पे, एंड आप देख पा रहे हो इधर इसको थोड़ा सा ऑन करें यहाँ पे, हम्म, तो आप देख पा रहे हो कि जो इसका मेन्यू है बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है और आप बहुत आसानी से आप देख पाओगे। देखिए कितना इसका जो टच स्क्रीन है वो बहुत ही स्मूथ है दोस्तों। तो कुछ चीज़ें जो है ना इस कैमरा की मुझे बहुत ही अच्छी लगी दोस्तों। इसका रिव्यू आप पूरा देखिएगा, मैंने पूरा शूट करके दिखाया जहाँ पे मैंने डिटेल में इसके बारे में बात की है। तो संजय जी, अब मुझे एक आपको सवाल ये पूछना है कि एक बिगनर के लिए ये जो तीन ऑप्शन है ये 2022 में रेलेवेंट है या इसके अलावा भी कुछ और ऑप्शन है जो अभी आपके पास में नहीं है?
नहीं, अगर आप टू थाउजेंड ट्वेंटी टू देखेंगे अभी जो रनिंग है, जो बजट के हिसाब से जाना है, तो तीन मॉडल काफ़ी अच्छे हैं जो बिगनर के जो फुलफिल उनके जो सारे रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो जाएंगे।
ओके
उनका एडिशनल ऐसा कुछ नहीं लगेगा कि मैंने ये चीज़ें नहीं ली, इसमें ये चीज़ें नहीं है, फोर के की बात करेंगे, आपको फोर के मिल रहा है, आई ट्रैकिंग मिल रहा है, टच स्क्रीन मिल रहा है। अभी ये दोनों कैमरे में आपको एडिशनल अगर माइक भी लगाना है तो आप माइक भी लगा सकते हो, एडिशनल फ्लैश लगाना है फ्लैश लगा सकते हो, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी।
ओके, तो संजय जी एक चीज़ और कि वाई कैनन, और भी ब्रांड्स है पर आप कैनन क्यों क्यों रिकमेंड करते हो?
क्योंकि देखिए अगर आपको कलर साइंस की बात करेंगे जो आपका photography के लिए काफ़ी अच्छा नेचुरल बेसिक मेन चीज़ हो गया है।
हाँ।
सेकंड थिंग अगर ईजी टू ऑपरेट है, क्योंकि जो बिगिनर होता है, फर्स्ट टाइम यूजर्स होता है, उसको जितना ईजी रहेगा उसके लिए उतना बेटर है। इसका जो यूजर फेस है काफ़ी ईजी हो जाता है, यूजर के फ्रेंडली है।
Okay, so you mean to say जो उसका इंटरफेस है, जो उसका मेन्यू सिस्टम है, it is easy to understand for any beginner.
understand या।
Okay ओके सो दोस्तों ये थे आज के तीन कैमरा जो कि बिगनर फोटोग्राफर्स के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे if you love Canon. And यहाँ पर आप आइए स्टोर इनका Mira Road, Mira Bhayandar road Mumbai के अंदर पूरा स्टोर है कैनन इमेज स्क्वायर के नाम से, और यहाँ पर आप आइए, टेस्ट करिए और कैमरा को फील करिए, देखिए, उठाइए, पिक्चर्स लीजिए, वीडियो शूट करिए और आपको अच्छा लगे तो आप खरीद सकते हैं। उम्मीद है आज के इस वीडियो से थोड़ा सा बिगनर फोटोग्राफर्स को आइडिया आया होगा कि क्या क्या अवेलेबिलिटी है अंडर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर, और जो लोग इन कैमरास को यूज़ कर रहे हैं उन लोगों के क्या विचार हैं अपने, आप नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, जिससे कि दूसरे जो व्यूअर्स हैं, जो लोग इन कैमरा बॉडीज़ को खरीदने का प्लान कर रहे हैं, उन्हें भी वो कमेंट्स पढ़ के थोड़ा सा और पता चलेगा, क्योंकि जो एक्चुअल यूज़र एक्सपीरियंस होता है वो एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है। वो लोग क्योंकि उन, उन, उन लोगों ने इस कैमरा को काफ़ी टाइम यूज़ किया है, तो जो वो बात कह रहे हैं उसकी वैल्यू भी काफ़ी होती है। उम्मीद है आज के इस वीडियो से थोड़ी आपको हेल्प मिली होगी। आज के लिए इतने रखते हैं दोस्तों, and don't forget to subscribe my channel, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा। आज के लिए इतना ही, thanks for watching.